तो यह question देखो अब इसमें क्या है कि एक अपने को circular disc दिया हुआ है और एक जो है square plate दिया हुआ है circular disc की जो radius है circular disc की radius और sorry circular disc का जो diameter है और square plate के जो edge है वो दोनों same है दोनों D और D दिया हुआ है साथी साथ ये दिया हुआ है कि दोनों का जो mass per unit area है वो same है अब mass per unit area same होने का ये मतलब हुआ कि जो masses का ratio होगा वो area के ratio के बराबर आएगा ठीक है तो suppose करो मैं इस disc का mass को मान लेता हूँ M1 और इस square plate के mass को मैं मान लेता हूँ M2 बात करते हैं M1 की तो M1 की value कितनी आईगी M1 will be equal to what area मैं एक काम करता हूँ मैं दोनों की density को sigma और sigma मान लेता हूँ मतलब जो mass per unit length है उसको sigma मान लेता हूँ तो sigma into disk का area disk का area कितना होगा भई 4 sorry pi into radius का square अब radius क्या है diameter का अधा तो ये हो गया अगर मैं बात करूँ M2 यानि की square plate के mass की तो density area mass density into area area कितना हो जाएगा d into d दोनों side का square होता है तो भाई अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये क्या दिख रहा है अपने को pi sigma और d square by 4 आ जाएगा जबकि ये अपने को क्या दिख रहा है d square दिख रहा है अब दुनों को divide कर दो sigma into d square दिख रहा है sorry अब divide कर दो तो sigma और sigma कट जाएगा तो इसलिए पहले बोल रहा था कि जो masses का ratio आएगा वो area के ratio के बराबर आएगा तो भाई d square और d square को और काट दो और जो ratio आया वो क्या आया pi by 4 आया याने की m1 और m2 का जो mass है m1 और m2 masses का जो ratio है वो कितना आ रहा है अपने पास pi by 4 आ रहा है अब मैं काम करता हूं इन दोनों masses को कुछ ऐसा मान लेता हूं इसको मैं मान लेता हूं pi m ठीक है m1 को pi m मान लेता हूं और m2 को मैं मान लेता हूं 4 into m है ना उससे क्या होगा कि ratio maintain हो गया अब m कुछ भी constant अपने कुछ से मतलब नहीं तो ले देके m1 की value आ गई pi m और m2 की value आ गई 4 m अब क्या अब यह जो disc है उसका center of mass यहां पर है और यहां पर क्या रखा हूँ है अब जैसे इसके center of mass में पूरे mass को अपन रख दी अब इस disc को भूल जाएंगे अपन लोग भूल गए और यहां पर क्या रखा हूँ है यहां पर यह पुरा square रखा हूँ है और उसका mass कितना है M2 है दोनों के distance के अगर मैं बात करूँ तो भाई यह कितना है D by 2 और यह भी कितना है D by 2 यहने कि दोनों की बीच की दूरी कितनी हो गए D by 2 अब एक काम करता हूँ है किसी एक को original मान लेता हूँ अब में को हाला कि पता नहीं किस फॉर्मेट में दिया हूँ है एक बार मैं देख लेता हूँ आंसर किस फॉर्मेट में दिया हूँ है center of the disk से दिया हूँ है ठीक है तो मैं काम करता हूँ disk के center को original मान लेता हूँ तो यह बना लिए axis ऐसी y axis और यह x axis हलाकि y axis का कोई काम है नहीं क्योंकि यह टू पार्टिकल सिस्टम दिख रहा है और यह टू पार्टिकल सिस्टम दोनो एक्स एक्सेस में है है ना तो y axis का कोई चक्कर है नहीं अब भहिया इस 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 प्लेट को दोनों प्लेटों को भूल जाओ square plate हो चाहे rectangle square plate हो चाहे circular plate हो दोनों को भूल जाओ simply two-particle system है तो अब मैं center of mass निकाल होगा अगर तो इसका x-coordinate कितना है 0, y-coordinate कितना है 0, इसका x-coordinate क्या होगा d और y-coordinate क्या होगा 0 तो x-coordinate of center of mass will be equal to m1 और m1 की value कितनी है pi into m into x-coordinate जो कि 0 है plus m2 जैने कि 4m into x-coordinate जो कि d है divided by total mass जैने कि pi m plus 4m अब यह तो भूल जाओ इसको क्या बचा उपर 4md और नीचे देखो m को मैं common निकाल सकता हूँ और pi plus 4 बच जाएगा अब इस m को और इस m को काट दो क्या बचा 4d by pi plus 4 इसका मतलब क्या हुआ कि जो x-coordinate आया with respect to what with respect to this point with respect to origin वो कितना आया यह आया है ना इसका मतलब जो अपना center of mass है वो कहीं यहां पर होगा है ना और वैसे सही बताओ तो यह जो point है ना वो देखो इन दोनों का जो center है वो कहां है इन दोनों का center है यहां पर लेकिन भारी वाला वाट कौन सा है obviously square वाला क्यों क्योंकि square का area साफ साफ जाधा दीख रहा है मेरके तो center से कुछ right side में होगा center of mass यहां पर और यह जो distance है ना यह distance होगी किसके बराबर इसके बराबर यानि कि यह जो value लिखी हुई है वो d by 2 से थोड़ी सी जाधा होगी मेरा यह कहने का मतलब है क्योंकि अगर center of mass बिलकुल बीचो बीच होता तब तो d by 2 आता पर बीचो बीच से थोड़ा सा और right side में आ रहा है तो answer ले देके d by 2 से कुछ जाधा आएगा हला कि वो एक common sense का point था वो मैं ऐसे ही बता दिया ले देके इसका answer क्या हो गया 4d upon pi by 4 upon pi plus 4 towards the right of the center of the circular plate ठीक है तो बहुत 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 जान्दे वाद